जिले में 3 अप्रेल को पहला positive case आया था उस case के पहले भी उन्हों के लगतार प्यास कर रहे थे लिक्न उस case के बाद जो case डिटेक्ट हुआ हुन लोगों ने पूरे area को containment zone बनाया और containment zone में लगतार सर्वे और screening करकर के एक एक विरती की चांच की गई और इसके लावर जो भी contact tracing थी उन लोगों के sample लिए गए और यह सुरुषित किया गए कोई भी विरती screening से नहीं चूटे उसका परिणाम में कि आज 14 दिन पनगा दिन लीट गये हैं और कोई भी नया case हम लोगों के सामने positive अगल पुर्जिर में प्राप नहीं हुआ है इसमें सभी लोगों का प्यास बिल्कुल रहा है और इसके लिए मैं लोगों को भी धन्यवाद देना चाहूंगा क्योंकि अगले 14 दिन भी काफी important है और यदि हम इस पूरे छेत्र में कोई भी नया positive case नहीं आने दे हैं या अपने tracking को इतना बहतर रखे हैं तो हम लोग इसको लगातार करा रहे हैं बिल्कुल tracking लगातार जारी है house to house, door to door survey कराया जा रहा है और इस निश्चित किया जा रहा है कि कोई भी suspected व्यक्ती हम लोग करदार से नहीं चूटे और हम लोग प्रित्संकल्पी थे हैं कि भागवपुर जिले में coronavirus के संक्रमन को रोख थाम निश्चित कराएं